Welcome to my channel. आज हम बनाएंगे समोसा। समोसा खाना हर किसी को बहुत पसंद है। आज की इस वीडियो में हम बहुत ही खास्ता Samosa ki recipe लेकर आए हैं। आप मेरे इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। समोसा बनाने के लिए सबसे पहले हम dough बनाकर तैयार कर लेंगे। इसके लिए हम एक कप मैदा लेंगे। ये अढ़ाई सौ ग्राम मैदा है। मैदा डालने के बाद हम इसमें आधी छोटी चम्मच नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद इसमें एक चौथाई चम्मच अजवाइन डाल दें। अब हम मैदे में अजवाइन और नमक को अच्छी तरह से मिला देंगे और उसके बाद समोसे को खास्ता बनाने के लिए हम यहाँ रिफाइन का इस्तेमाल करेंगे। तो तीन चम्मच आप इसमें रिफाइन डाल दें। आप चाहें तो रिफाइन के जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तीन चम्मच रिफाइन डालने के बाद हम इसे पहले अच्छी तरह से मिला देंगे। मैदे में आप रिफाइन को अच्छी तरह से मिला दें और जब इसका टेक्सचर ऐसा हो जाए, ये देखिए इस तरह से बाइंड होने लगे, इसका मतलब कि ये परफेक्ट है। तो हम इसमें अब पानी डालेंगे और इसका एक dough बनाकर तैयार कर लेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करें और इसका एक कड़ा dough बनाकर तैयार कर लें। गीला dough हमें नहीं बनाना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और dough बनाना है। तो ये देखिए dough हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे ढक करके रख देंगे दस मिनट के लिए और तब तक आलू बना लेंगे। आलू बनाने के लिए हम यहाँ गैस पर एक पैन चढ़ाएंगे। पैन के गर्म होते ही हम इसमें तीन चम्मच तेल डाल देंगे। तेल जैसे ही गर्म होगा इसमें आधे इंच अदरक को बारीक काट करके और एक हरी मिर्च को बारीक काट करके डाल देंगे। अब हम हरी मिर्च और अदरक को कुछ सेकंड के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। जैसे ही अदरक और हरी मिर्च पक जाएगा हम इसमें एक चौथाई कप मटर डाल देंगे। तो यहाँ हम फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप फ्रेश मटर भी ले सकते हैं। मटर को हम ढक करके दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। दो मिनट के बाद हम देखेंगे कि मटर हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। फ्रोज़न मटर को ज़्यादा पकाना नहीं रहता है। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और सारे मसाले ऐड करेंगे। तो एक तिहाई चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डाल दें, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल दें, फिर इसमें एक चौथाई चम्मच garam masala powder डाल दें और लास्ट में एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दें। यहाँ हम काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हैं, इससे कलर अच्छा आता है। अब हम लो फ्लेम पर मसालों को दो से तीन मिनट तक बस फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पर हमें मसालों को फ्राई नहीं करना है। दो से तीन मिनट के बाद हम देखेंगे कि मसाला अच्छे से फ्राई हो गया है। तो अब हम इसमें आलू डालेंगे। तो यहाँ हम तीन मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करके छील लेंगे और उसे इस तरह से मैश कर लेंगे और फिर इसमें डाल देंगे। अब आलू को अच्छी तरह से मसालों में इस तरह से मिक्स कर लेना है। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे दो से तीन मिनट तक पकाएंगे।
तो आप अच्छी तरह से इसे मिला दें। ये देखिए आलू अच्छी तरह से मसालों में मिल गया है। तो अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच aamchur powder डाल देंगे। फिर इसमें एक चौथाई चम्मच नमक डाल दें। ध्यान रहे कि नमक dough में भी है तो उसी हिसाब से डालें। अब हम इसमें थोड़े से काजू और थोड़े से किशमिश ऐड करेंगे। अब हम इन सभी को अच्छी तरह से आलू में मिला लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखें और बस एक मिनट के लिए इसे पका लें। अगर आपके पास aamchur powder नहीं है तो इसे स्किप कर दें। तो ये देखिए, आलू बनकर तैयार हो गया है। अब हम गैस ऑफ़ कर देंगे और इसमें थोड़े से बारीक कटी हुई धनिया पत्ता डाल देंगे। धनिया पत्ता डालने के बाद हम आलू में अच्छी तरह से इसे मिला देंगे। तो ये stuffing के लिए आलू बनकर तैयार है। अब हम चलते हैं समोसा बनाने के लिए। समोसा बनाने के लिए dough को एक बार फिर से हम अच्छी तरह से इस तरह से मिला लेंगे और फिर इसे तोड़ लेंगे। तो हम यहाँ मीडियम साइज़ के समोसे बना रहे हैं तो मीडियम साइज़ के लोई तोड़ रहे हैं। अगर आप छोटे समोसे बनाएंगे तो छोटी लोई तोड़ें। अब हम इसे बेलेंगे तो थोड़े से मैदा लगा लें और उसके बाद इसे बेलें। तो इसे आप थोड़े लंबाई में ओवल शेप में इसे बेलें। हम आपको इसकी थिकनेस दिखाएंगे कि कैसी होनी चाहिए। इसे हमें ज़्यादा थिक भी नहीं बेलना है और ना ही ज़्यादा पतला बेलना है। ये देखिए इसकी थिकनेस इतनी ही होनी चाहिए। अब हम चाकू से इसे बीच से इस तरह से कट कर लेंगे। अब हम एक समोसे बनाकर दिखाते हैं। हम एक एजेस को इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा पानी लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से हल्का सा बस पानी लगा दें और दूसरे एजेस को इसके ऊपर इस तरह से चिपका दें। आप चाहें तो बिना पानी के भी इसे चिपका सकते हैं। आप इसे अच्छी तरह से इस तरह से चिपका लें ताकि समोसा फ्राई करते समय ये खुले ना। अब हम इसके अंदर stuffing डालेंगे। तो आप इसके अंदर एक चम्मच stuffing डाल दें और उसके बाद इसे इस तरह से हल्का दबाकर अब हम इस किनारों में भी पानी लगा देंगे। हल्का सा बस पानी लगाना है और फिर इसे इस तरह से चिपका देना है। आप अच्छी तरह से इसे चिपका दें इस तरह से, ताकि समोसा फ्राई करते समय ये ना खुले। तो ये देखिए समोसा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे एक प्लेट में रख देते हैं। दूसरे समोसे को भी हम इसी तरह से बना लेंगे। एक एजेस को इस तरह से फोल्ड करके इसके ऊपर हल्का सा पानी लगाएंगे और दूसरे एजेस को इसके ऊपर रख कर चिपका देंगे। बस ध्यान रखें कि अच्छे से ये चिपक जाना चाहिए। अब इसके ऊपर हम इस तरह से फिर से पानी लगाकर इसे चिपका देंगे।
तो ये देखिए, समोसा बनकर तैयार है। सारे समोसे को हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम चलते हैं समोसे को फ्राई करने के लिए। समोसा फ्राई करने के लिए हम यहाँ पैन में तेल चढ़ाएं। तेल हमारा मीडियम गरम होना चाहिए, ज़्यादा गरम तेल में नहीं डालना है समोसा। मीडियम गरम तेल में हम समोसे को डालेंगे और दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर पहले हम इसे पकाएंगे। हमें समोसे को हाई फ्लेम पर फ्राई नहीं करना है, नहीं तो इसके ऊपर बबल्स आ जाएगी और जिससे कि समोसा देखने में अच्छा नहीं लगेगा। दो से तीन मिनट के बाद हम इसे पलट देंगे और उसके बाद लो मीडियम फ्लेम पर हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। समोसे को इस तरह से फ्राई करने पर समोसे के ऊपर बबल्स नहीं आता है, इसके ऊपर की जो लेयर होती है बहुत ही अच्छी होती है। हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए कितनी अच्छी लेयर है इसके ऊपर की और इसके ऊपर थोड़े से भी बबल्स नहीं आए हैं। तो जैसे ही समोसा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो सारे समोसे को आप निकाल लें। अब हम चलते हैं इसे सर्व करने के लिए। समोसे को हम रेड चटनी या फिर ग्रीन चटनी के साथ सर्व करेंगे। एक समोसे को हम तोड़ कर दिखाते हैं कि ये कितना खास्ता बना है। तो ये देखिए, ये समोसा बनकर तैयार है, कितना खास्ता बना है। तो आप इस Samosa ki recipe को ज़रूर ट्राई करें शाम के स्नैक्स में। और अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और शेयर करें।